तो दोस्तों gargi puraskar 2021-22 को लेके आप सबके लिए एक बहुत ही अच्छा अपडेट है वो लेकर आया हूं। और अपडेट gargi puraskar के ऑनलाइन आवेदन फॉर्म को लेके बालिकाओं के द्वारा जब gargi puraskar की द्वितीय किस्त के लिए ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भरा जाता है तो उनका फॉर्म है वो वेरीफाई नहीं होता है, या फॉर्म भरते समय कई प्रकार की समस्याएं वो आ जाती हैं। तो आज ये वीडियो देखने के बाद आपकी सभी समस्याओं का समाधान हो जाएगा। इसलिए ये वीडियो कोई भी साथी अगर देख रहा है, चाहे वो स्कूल साथी हो या फिर स्टूडेंट हो या फिर अभिभावक हो, इस सूचना को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा ताकि यार हर किसी की मदद है वो हो जाए। मेरे साथ हो आप बने रहे। नमस्कार साथियों, मैं हूं आपका अपना साथी RAJ GURU JI और आप देख रहे हैं Raj school help YouTube channel. तो दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता है कि फिलहाल सत्र 2021-22 के लिए gargi puraskar के ऑनलाइन आवेदन फॉर्म है वो भरे जा रहे हैं और फिलहाल तक इसकी जो लास्ट डेट है वो 15 अप्रैल है। लेकिन फॉर्म भरते समय बालिकाओं के सामने कई तरह की समस्याएं आ जाती हैं। हालांकि मैंने हर एक समस्या समाधान के लिए कई वीडियो मैंने बनाए हैं और उससे बालिकाओं को फायदा भी हुआ, लेकिन एक और सबसे बड़ी समस्या आ गई बालिकाओं के सामने। और सबसे बड़ी समस्या ये आ गई कि जब भी वो ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भरते हैं और अपने एसआरआईडी से या फिर एनआईसी आईडी से फॉर्म वेरीफाई करते हैं तो फॉर्म वेरीफाई नहीं होता है, जबकि उनका एसआर भी सही है और जो एनआईसी आईडी वो भी 100% सही है, लेकिन फिर भी वेरीफाई नहीं हो रहा है। तो ये समस्या क्यों हो रही है पहले तो वो बताता हूं, फिर इसका समाधान आपको बताता हूं, क्योंकि ये आपके पास सुनहरा मौका है। देखिए समस्या इसलिए आती है, आपको पता है कि gargi puraskar जब भी अपन ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भरते हैं तो दो तीन तरीकों से इस बार है वेरिफिकेशन किया जाता है। स्कूल के पोर्टल से भी उसे वेरीफाई किया जाता है, जन आधार से भी उसे वेरीफाई है वो किया जाता है। यदि सब में डाटा बालिका का सेम है, जैसा कि टेंथ क्लास में है वैसा का वैसा स्कूल के रिकॉर्ड में भी है ऑनलाइन और वैसा का वैसा जन आधार कार्ड में, तो ही आपका डाटा वो वेरीफाई होता है। इस बात को आप अच्छी तरह से जानते हो और इस बारे में मैं कई बार आपको बता चुका हूं। लेकिन इसके बावजूद भी मैंने बताया कि यहां पे बालिका ने एसआर और एनआईसी आईडी 100% करेक्ट वो डाल रहे हैं, फिर भी वेरीफाई नहीं हो रहा है। अब ये क्यों नहीं हो रहा आप समझ लीजिएगा। देखिए दोस्तों ऐसा हुआ है कि देखिए यहाँ पे जो बालिकाओं की जो टेंथ क्लास का जो रिकॉर्ड है, हो सकता है उसके नाम में, पिता के नाम में, माता के नाम में कहीं पर डॉट लगा हुआ हो। डॉट को आप सभी जानते हो, जैसे मोहम्मद डॉट यूनिस खान, इस तरह से मतलब नाम में आता है। ज्यादातर जो मुस्लिम समुदाय के लोग हैं उनमें डॉट ज्यादा आता है, क्योंकि मोहम्मद वो पूरा नहीं लिखते, शॉर्ट में वो लिख देते हैं। इस प्रकार की समस्या आती है। और हो सकता है कि और भी किसी जो बालिका है उनके माता पिता या खुद के नाम में डॉट उन्होंने लगा रखा होगा, लेकिन टेंथ के रिकॉर्ड में तो वहां पे उन्होंने डॉट है वो लगा रखा है, क्योंकि मार्कशीट में डॉट आ रखा है। लेकिन स्कूल का जो पोर्टल है, और सबसे ज्यादा बड़ी समस्या ये आ रही है प्राइवेट स्कूल की बालिकाओं के, क्योंकि सरकारी स्कूल में जो बालिकाएं पढ़ रहे हैं उनको ये समस्या नहीं आ रही। क्यों नहीं आ रही वो आगे मैं आपको बता दूंगा। देखिए यहाँ पे जो प्राइवेट स्कूल का पीएसपी पोर्टल है, जो फिलहाल यहाँ पे बालिका जिस स्कूल में अध्ययन कर रही है 12वीं क्लास के अंदर फिलहाल, उसके अंदर पोर्टल पे डॉट नहीं लगा हुआ है, तो इस वजह से वहां पे जो फॉर्म वेरीफाई किया जाता है या एसआर से वेरीफाई किया जाता है तो एसआर को ही गलत बता देता है, जबकि एसआर है बिल्कुल 100% सही है, लेकिन वहां पे डॉट की गड़बड़ है। तो अब मैं आपको यहां पे बालिकाओं को कहना चाहूंगा, स्कूल साथियों को मैं कहना चाहूंगा, यदि इस प्रकार की कोई भी समस्या आ रही है कि चाहे वो बालिका का नाम हो या नाम की स्पेलिंग हो, माता पिता के नाम की स्पेलिंग हो या फिर डीओबी की किसी प्रकार की कोई गलती हो, तो आपको स्कूल के पोर्टल पे उसे अपडेट करना पड़ेगा, तभी आप अपने फॉर्म को वेरीफाई कर पाओगे और आगे की जो स्टेप है उनको आप फॉलो कर पाओगे। अब देखिए यहां पे सबसे बड़ा अपडेट ये कि एक बार फिर से यहां पे राजस्थान शिक्षा विभाग के द्वारा प्राइवेट स्कूल का जो पीएसपी पोर्टल है उसे अनलॉक कर दिया। गत सत्र हैं जितने भी तकरीबन 2016-17 के 16-17 है, 17-18, 18-19 है, 20-21 है, मतलब सारे सेशन के जो, जो पोर्टल है उसको अनलॉक कर दिया है, तो वहां पे स्टूडेंट का डाटा वो अपडेट किया जा सकता है। तो मैं ऐसी बालिकाओं को कहना चाहूंगा, यदि आपका एसआर भी सही है वो आपके एनआईसी आईडी भी सही है, तो आपके स्कूल के पोर्टल पर यहां पे आपके नाम की, माता के नाम की, पिता के नाम की स्पेलिंग में थोड़ा बहुत भी स्पेस का भी अंतर हो सकता है, डॉट का भी अंतर हो सकता है, आगे पीछे कुछ भी हो सकता है, तो आप अपने स्कूल से अपडेट है वो करवा लीजिएगा, क्योंकि फिलहाल पोर्टल अनलॉक है और इसकी जो लास्ट डेट है फिलहाल 30 अप्रैल है। आपको 30 अप्रैल से पहले पहले अपना डाटा स्कूल के पोर्टल से सही करवाना है। अब आप ये कहोगे कि पोर्टल अनलॉक होने की लास्ट डेट तो 30 अप्रैल है, जबकि गार्गी पुरस्कार की द्वितीय किस्त के ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भरने की लास्ट डेट है वो 15 अप्रैल है, तो टेंशन नहीं लेना है, डेट है वो फिर से बढ़ जाएगी, लेकिन स्कूल से संपर्क कर लीजिएगा और अपना डाटा है वो चेंज करवा लीजिएगा या अपडेट करवा लीजिएगा। मैं यहां पर बालिकाओं को एक बार फिर से कहना चाहूंगा, देखिए आपके टेंथ के मार्कशीट को थोड़ा सा गौर करके आप देख लीजिएगा, क्योंकि यार मैं एक थोड़ी सी अपनी बात में यहां कहूं तो यहां पे मैं भी खुद भी परेशान हो चुका हूं इस चीज से, क्योंकि बहुत सारी बालिकाओं के मेरे पास कमेंट आते हैं, बहुत सारी मेल आते हैं, बहुत सारे इंस्टा पे मुझे डीएम भी आते हैं कि सर ये गड़बड़ है। तो मैं उनको ये बोलता हूं कि आप अपने स्कूल का जो पोर्टल है उसका स्क्रीनशॉट मुझे भेजो और आपकी टेंथ की जो मार्कशीट है उसका स्क्रीनशॉट मुझे भेजो, तो वहां गलती मेरे को पकड़ में आ जाती है। कहीं पर डॉट लगा हुआ है, कहीं पर स्पेस नहीं है, कहीं पर मम्मी के नाम में गलती है, कहीं पर पापा के नाम में गलती है, कहीं पर डीओबी में गलती है। तो आपकी टेंथ की मार्कशीट के अंदर जहां पे आपका रिकॉर्ड देख लीजिएगा, आपके नाम की स्पेलिंग देख लीजिएगा, सब कुछ देख लीजिएगा। अगर वैसा का वैसा आपके स्कूल का जो पोर्टल है, पीएसपी पोर्टल है, उसमें है तो वेरीफाई होगा, वरना वेरीफाई नहीं होगा, क्योंकि ये पहली स्टेप है फॉर्म को आगे फॉलो करने के लिए, आगे बढ़ाने के लिए। उसके बाद तो जन आधार की प्रॉब्लम है वो शुरू हो जाती है, लेकिन पहली प्रॉब्लम है तो इसका समाधान यही है।
इसके अलावा कोई भी इसका समाधान नहीं, क्योंकि आपके लिए सुनहरा मौका है, उसके बाद आपको मौका नहीं मिलेगा। तो इसलिए मैं यहाँ पे स्कूल साथियों से भी ये कहना चाहूंगा, अगर आपके स्कूल में भी यहाँ पे देखिए सत्तर दो हजार उन्नीस बीस की ऐसी जो बालिकाएं हैं जिन्होंने कक्षा दसवीं के अंदर पिचहत्तर परसेंट से ऊपर अंक प्राप्त किए और जो इस बार कक्षा बारहवीं में अध्ययन कर रहे हैं, कक्षा जो सत्तर दो हजार इक्कीस बाईस के लिए और गार्गी के लिए आवेदन कर रहे हैं, तो एक बार आप अपने स्कूल का पोर्टल देख लीजिएगा। यह जरूरी नहीं है कि बालिका ने कक्षा दसवीं जिस स्कूल से की वो पोर्टल आपको अपडेट करवाना, नहीं। फिलहाल बालिका जिस स्कूल के अंदर कक्षा बारहवीं में वर्तमान में अध्ययन रहता है उसमें आपको अपडेट करवाना है। अगर वो रिकॉर्ड मैच हो जाएगा तो आपको एसआर और एनआईसी वेरिफिकेशन वाली प्रॉब्लम कभी भी वो नहीं आएगी और आपका फॉर्म है वो फटाक से भरा जाएगा। इसके अलावा जन आधार को लेके प्रॉब्लम आ रही है तो इसके लिए मैंने अलग से काफी वीडियो बना रखी है, सभी वीडियो के लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। गार्गी पुरस्कार की जो भी जो भी समस्या आ रही है वो आप देख लीजिएगा। बस दोस्तों यही जानकारी इस वीडियो के माध्यम से हम आपको देना चाह रहा था। अगर वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को शेयर कर देना, क्योंकि ये सुनहरा मौका है और इससे ये आपकी जो बालिकाएं हैं उनकी मदद है वो जरूर होगी। तो एक छोटा सा प्रयास मैंने किया है और एक छोटा सा प्रयास है वो आप कर दो, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा वो शेयर कर दो। और चैनल पर पहली बार आए और अभी तक चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन उसे भी दबा देना, ऑल नोटिफिकेशन उसे भी ऑन कर लेना, ताकि इसी प्रकार से नई नई वीडियो की जानकारी वो आपको मिलती रहे। तो मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।